अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे मेरे प्यारे भाइयों, खैरियत से हैं आप सब। अभी स्टूडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की बहुत सारी ज़रूरी न्यूज़ है और कुछ आदमी आप लोगों के साथ शायद फ्रॉड ना फ्रॉड ना कर जाए जवाज़ात का नाम लेकर के और वीज़ा के बारे में, ठीक है। तो शायद वो आपके साथ ऐसा कर चुके हों या करने वाले हों, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हो सके तो इस फ्रॉडी वाले लोगों के लिए ये वीडियो को शेयर कीजिए आगे दोस्तों तक, ताकि वो लोग भी ऐसे किसी फ्रॉडिंग में ना फंसे और असली और नकली में पहचान रखें, ठीक है। आइए जानते हैं न्यूज़। चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपको कुछ पूछना हो तो comment कर देना। और आज था इंडिया में ईद, मैं भी ईद वाला ही शर्ट पहन रखा हूँ और न्यूज़ लेट शूट कर रहा हूँ क्योंकि हम भी कहीं बाहर ही गए हुए थे इसके लिए, ठीक है। आइए जानते हैं न्यूज़। आपको मैं सबसे पहले फ्रॉड के बारे में बताता हूँ। एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे मैं शेयर कर रहा हूँ, ये आप देख सकते हो, लिखा हुआ है अरबी में जवाज़ात, ठीक है। और ये फेसबुक पेज है जिसमें ये पता नहीं किसी भाई ने मेरे को मैसेज किया, जावेद भाई ये जो है क्या सही है। यहाँ पे लिखा हुआ हिंदी में, अति आवश्यक, सऊदी अरब में एक बड़ी कंपनी में काम करने के लिए 124 ड्राइवरों की तत्काल आवश्यकता है, जिसकी सैलरी तिरपन सौ प्लस आवास प्लस खाना प्लस मुफ्त वीज़ा केवल उन लोगों के लिए है जो गंभीर हैं। यहाँ से आवेदन कीजिए। नीचे में आप लिंक देख रहे हो, ये जो लिंक है इस पर क्लिक कीजिए, ठीक है। तिरपन सौ रियाल सैलरी मिलेगा आपको, और कौन से काम में, बड़ी कंपनी में तीन तिरपन सौ रियाल सैलरी। मतलब ये तो साफ साफ है कि ये फ्रॉड है। और आप जो नीचे में लिंक दिया हुआ उस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो आपका जो सारा डेटा होगा, आपका मोबाइल के अंदर जो डेटा होगा, चाहे बैंक से रिलेटेड हो चाहे किसी से भी रिलेटेड हो, आप एक मिनट भी नहीं लगाएंगे और इस लिंक पर क्लिक करेंगे और आपका मोबाइल में जो भी आपका बैंक का डिटेल है या जो भी चीज़ है वो उनके पास चला जाएगा, हैक हो जाएगा आपका मोबाइल, आपका सारा डेटा हैक हो जाएगा, आपकी जो सिक्योर चीज़ है वो उनके पास लीक चली जाएगी। क्या पता आपका कुछ फ़ोटोज़ हो वो उनके पास चला जाए, फिर आपको ब्लैकमेल करें, ठीक है। ब्लैकमेल कर सकते हैं आपको कि यार तुम्हारी ये फ़ोटो हमारे पास है, तुम्हारे फैमिली की ये फ़ोटो हमारे पास, तो भाई पैसा देना पड़ेगा। तो ये ऐसा कोई भी वीज़ा नहीं होता। और जवाज़ात वाले कभी भी इस तरीके से कभी भी यहाँ पे जॉब के बारे में वो शेयर नहीं करते। जवाज़ात वाले आपको काम के बारे में बताएंगे, यहाँ आओ सऊदी में, यहाँ ज़रूरत है, वहाँ ज़रूरत है, कभी भी नहीं। ये सरासर फेक है और फेक चीज़ों से दूर रहिएगा। देखिए ये जो है, जो पढ़े लिखे लोग होंगे ना, वो इसको पढ़ने के बाद दो बार सोचेंगे भी, लेकिन जो भाई पढ़े लिखे नहीं है कि कहेंगे देखो यार 124 का आदमी की ज़रूरत है, तिरपन सौ सैलरी है, कुछ नहीं सोचोगे, आप क्लिक कर दोगे लिंक पे और आपका सारा डेटा उनके पास चला गया। समझ रहे हैं ना? ऐसा हमारे बहुत सारे लोगों के साथ होता है। तो आप क्या सोच रहे हो, वीडियो को शेयर कीजिए आगे, ठीक है ना। फेसबुक पे ज़्यादा लोगों तक रीच जाती है अगर आप शेयर करते हैं तो, ठीक है ना। और आप फेसबुक का पेज का भी लाइक कर दो, आप फॉलो कर लो, तो बचिएगा ऐसे लोगों से। मैं तो बस आपके फ़ायदे का ही बात बोलूँगा और आप तो समझ ही सकते हो। अगली न्यूज़ है, बहुत सारे लोग मेरे से सवाल कर रहे हैं, जावेद भाई क्या सऊदी अरब में कोरोना की चौथी वैक्सीन हम सबको लगेगी क्या?
देखिए अब तक जो जितना वैक्सीन आया, पहला वैक्सीन आया तो सभी को लगा, दूसरा वैक्सीन आया तो दूसरा वैक्सीन में पहले इन्होंने 50 साल वाले को लगाया, 60 साल वाले को लगाया, फिर धीरे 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 सभी लोगों को लगाया। तीसरी वैक्सीन जो आई बूस्टर डोज, उसको भी इन्होंने पहले 50-60 साल वाले लोगों को लगाया, फिर सभी लोगों को लगाया। हो सकता है आने वाले दिनों में, अभी फ़िलहाल ये 50-60 साल वालों को लगेगा चौथा वैक्सीन सऊदी अरब के अंदर में, ठीक है। लेकिन अगर इनको लगा कि नहीं सभी को लगना चाहिए तो धीरे धीरे बताते हैं। अभी मैं भी आपको नहीं बता सकता कि सभी को लगेगी, ये सिर्फ 50 साल से ऊपर जिनका एज है उनको ही लगेगा, चाहे वो सऊदी हो चाहे वो गैर मुल्की हो, हर किसी के लिए वैक्सीन अभी फ़िलहाल नहीं है। और इसमें एक कंडीशन भी है कि अगर आपको 9 महीने हो चुके होंगे 3 दवा लगाए हुए तो ही आप यहाँ पे चौथा वैक्सीन के लिए तवक्कलना से या सेहती ऐप से अप्लाई कर सकते हो। तो ठीक है, तो हर किसी के लिए अभी मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अच्छी बात है यार, अगर चौथा वैक्सीन लग जाए तो क्या दिक्कत है, कोई खराबी वाली बात तो है नहीं, अच्छा ही तो है, और क्या दिक्कत है। इसके बाद अगली अपडेट है जो कि स्पेशल न्यूज़ है। मैं यहाँ पे आपको पहले स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, या आप देखिए एक तरफ में आप टिक देख सकते हैं, ग्रीन कलर का ट्रॉली रखा है, दूसरे साइड में आ, कट क्रॉस किया हुआ एक बोरा है, एक थैला है और एक पानी का वो बना हुआ है। तो ये जो पोस्ट है इसका मतलब क्या है, ठीक है, इसका मतलब ये है कि आप बोरा बोरा का गठरी बना करके या बैग ऐसे पॉलीथीन बना करके या पानी आप अलग से हाथ में, जैसे जमजम का ही पानी है, आप अलग से हाथ में लेके जा रहे हो तो आप नहीं लेकर जा सकते। आपको इन सब सामान को कम से कम एक ट्रॉली के अंदर डालना चाहिए। बहुत सारे लोगों ने मेरे को मैसेज किया, जावेद भाई जमजम का पानी लाने नहीं दे रहे हैं, एयरपोर्ट पर रोक दे रहे हैं। ड्यू टू बहुत सारी चीज़ें कोरोना के बाद बदल चुकी है। मैं भी कोरोना के टाइम पे आया था तो मैं भी वो आपको आ, मैं तो बस मेरे जमाल भाई ने कहा था कि ले जाओ यार जमजम का पानी ले जाओ, अगर मना करेगा तो छोड़ देना वहीं पे, नहीं मना करेगा तो ले जाना आगे, ठीक है। जमजम का पानी मैं हाथ में लेके आया था, लेकिन बहुत सारे लोग ट्रॉली के अंदर भी डाल रखे थे। तो अगर आप इस टाइम पे जमजम का पानी ला रहे हैं या कोई भी ऐसा कुछ ला रहे हैं तो कोशिश कीजिए उसको ट्रॉली के अंदर ही डालिए और वो लगेज में इंक्लूड हो आपको, ठीक है। जो लगेज है आपका उस लगेज के साथ में ही हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसा ना हो कि एयरपोर्ट पे आप जाइए और आप जमजम का पानी ना ले जा सकें। थोड़ी देर के लिए मानिए कि आपके पास सामान ज़्यादा है, आपका ओवरलोड हो चुका है, लेकिन फिर भी हमें लेकर जाना है जमजम का पानी, तो आप एक एक इस तरीके का बोतल का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा भी जमजम का पानी आपके लिए बहुत है, घर पे लाइए, पानी में मिक्स कर दीजिए, यही बहुत हो जाता है। लेकिन एयरपोर्ट पे बहुत सारी चीज़ें हमारी बहुत ज़रूरत की होती है, हम उसको निकाल ही नहीं सकते, इस पर हमें जमजम का पानी को बाहर छोड़ना पड़ जाता है। लेकिन आप पहले से ध्यान रखिएगा, अगर आपके आस पड़ोस दोस्त कोई भी भाई आ रहे हैं जा रहे हैं, उनको बता दीजिएगा जमजम के पानी के बारे में, या तो अच्छा रहेगा। क्योंकि भाई यहाँ पे इंडिया आने के बाद मैं बोलता भाई तुम लोग खुद नहीं लाते हो पानी, पानी लाने का कोई मना थोड़ी ना है। यहाँ पे हमारे कौन बोलते हैं पता है? हमारे अपने रिश्तेदार बोलते हैं। अगली न्यूज़ है, यहाँ पे मैं शेयर कर रहा हूँ, जद्दा सीजन टू आज से खुल गया होगा सऊदी अरब के अंदर जिद्दा में, ठीक है। तो जद्दा सीजन टू मतलब सीजन वन जद्दा चला था, इसके बाद रियाद सीजन चला, इसके बाद यहाँ पे जद्दा सीजन चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये साठ दिनों तक चलेगा और आप लोग मज़े लोगे, मज़े से। जो भी टैक्सी वाले भाई हैं इस टाइम पे भी कमाएंगे अच्छा खासा, और जो भी जद्दा में काम करते हैं ड्राइवर भाई, आप लोगों की ड्यूटी बढ़ने वाली है अब, ठीक है, ड्यूटी बढ़ने वाली है। और आप लोगों का स्कूल का छुट्टी भी नहीं हुआ है इस साल, क्योंकि पिछले साल ही कोरोना के टाइम पे इन लोगों ने बता दिया था कि अब स्कूल का जो पढ़ाई है वो रमज़ान में भी चलेगा। तो अभी शायद आपका जून या जुलाई में, हाँ जुलाई के जो जून के आखिरी या जुलाई के स्टार्टिंग में आपका स्कूल वगैरह सब बंद हो जाएगा, तो ही आप अपने घर छुट्टी में आ सकोगे। बहुत सारे लोगों को छुट्टी नहीं मिली है, बहुत सारे लोगों को छुट्टी नहीं मिली है क्योंकि ये स्कूल चल रहा है इसकी वजह से, समझ रहे हो। अगली अपडेट मैं आपको शेयर करूंगा, ईद की नमाज के बाद सऊदी अरब में ज़्यादातर लोग ना सो ही जाते हैं। उर्दू ने इसकी फ़ोटो शेयर करो, यहाँ पे एक बताया गया है कि लगभग लगभग ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद लोग थके होते हैं, कंपनी में हो या कहीं भी हो, अजनबी हो, सऊदी हो, लगभग सो ही जाते हैं। तो आपका क्या मानना है, ईद की नमाज़ के बाद आप आकर के खा के सो गए थे या कहीं बाहर घूमने चले गए थे, या फिर ईद की नमाज़ के बाद आप काम कर रहे थे? जो कंपनी में काम करते हैं ना, उनको चार चार दिन की छुट्टी मिल जाती है ईद की नमाज़, ईद मतलब ईद के टाइम पे। लेकिन जो हाउस ड्राइवर होते हैं, जो फैमिली में काम करते हैं, उनको कभी छुट्टी नहीं मिलता मेरे भाई। जो अच्छा कफील होता है ना, वो दे देगा दो चार पाँच घंटे के लिए, जाओ घूम घाम के आओ, लेकिन वो भी नहीं होता है। क्या आपके साथ ऐसा होता है क्या? मेरे को comment करके बताइएगा। अगली न्यूज़ है, बहुत सारे लोग मेरे को comment कर रहे हैं, खासकर जावेद भाई मेरा री एंट्री एक्सपायर्ड हो गया है और अब मैं तीन साल के लिए बैन हो गया हूँ, तो क्या मैं दोबारा नया वीज़ा पे जा सकता हूँ या मेरा कफील मेरा जो है एग्ज़िट सऊदी में रह कर के ही, मैं इंडिया में हूँ, मेरा एग्ज़िट लगा सकता है? देखिए मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ और मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, मैं खुद अपने कफ़ील से बातचीत करता रहता हूँ, आप सुनना चाहेंगे तो मैं भी सुना दूंगा। और यहाँ पे मेरा भी जो छुट्टी है एक्सपायर हो चुका है, ठीक है, आपको इकतीस जनवरी 2022 को ही एक्सपायर हो गया, उसके बाद से मेरा नहीं बढ़ा है और अब मैं नहीं जा सकता वापस। तो यहाँ पर मेरा कफ़ील अगर मेरा वीज़ा वगैरह एक्सटेंड कर देगा तो मैं जा सकूँगा आराम से उनके पास में, या वो नया वीज़ा भेजेंगे तो जा सकूँगा। लेकिन अगर मैं सोचूं कि नहीं, मैं मेरा आप सब आप वहीं से मेरा एग्ज़िट लगा दो, मैं अपने कफ़ील को बोलूँ तो वो नहीं लगा सकता, ठीक है, मैं क्या बोलूँ आपको, वो नहीं लगा सकता, जिस वजह से मैं अभी यहीं हूँ। और ऐसी कोई बात नहीं है, मैं अपने कफ़ील से बातचीत करता रहता हूँ। ये देखिए।
عليكم السلام، أهلا محمد، كيف حالك؟ عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
ومبروك مبروك هذا بيبي.
देख रहे हो, तो मैं अपने कफील से बातचीत करता रहता हूँ, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इंशाल्लाह अगर आपका कफील अच्छा रहेगा, आप इंडिया में हो, प्यार से बातचीत करो, कफील को ईद मुबारक हो, बहुत सारी दुआ सलाम करो, प्यार से बात करो, चाहे वो कितना भी गुस्सा में हो आपका वीज़ा वगैरह एक्सटेंड कर ही देगा। लेकिन आप यहीं से चिल्लाने लगोगे हैं फलाना ढिकाना छिमकाना, कभी भी वो आपका कुछ नहीं आगे बढ़ाएगा। मैंने अभी तक बोला नहीं है इनको, क्योंकि इनके पास ड्राइवर ऑलरेडी है, ठीक है, मैंने बोल दिया था पहले ही। लेकिन अब अगर मुझे जाना हुआ या कुछ भी हुआ या एग्ज़िट हटाना होगा, ये सॉरी मेरे को बैन हटाना होगा, तो दोबारा से मेरे को सऊदी में आना पड़ेगा, एक दिन के लिए हो चाहे चार दिन के लिए हो। बिना सऊदी गए हुए मेरा एग्ज़िट नहीं लगने वाला, इंडिया में रह करके एग्ज़िट नहीं लगता है। चैनल अपने तो सब्सक्राइब कर लेना, होशियार रहिएगा ऐसे फेक लूटने वालों से, ठीक है ना। आप भी अपने दोस्तों को जरूर बताइएगा ये बात। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को शेयर कर दो, दुआ में याद रखो, अपना ख्याल रखो। और अल्हम्दुलिल्लाह ईद मन गया अच्छा से, तो अपने चैनल पर बने रहो भाई के साथ में इंशाअल्लाह। और भी अभी कुछ और, और भी आने वाला है। अल्लाह हाफिज़।